नमस्कार किसान भाइयों, राम राम, जय जवान, जय किसान। किसान भाइयों, दिल्ली आजादपुर की मंडी में पंजाब का आलू क्या भाव बिका, क्या कुछ वहाँ बिक्री रहा, जो पंजाब से चलकर दिल्ली आजादपुर के मंडी में पहुँचता है, वहाँ जाके आलू क्या भाव बिकता। पहले हम जानेंगे लुधियाना मंडी पंजाब में आलू क्या कुछ बाजार रहा, क्या कुछ बिक्री रही। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, मैं बता दूं, पंजाब में जो आलू आज के डेट में, आज के भाव में, जुलाई के महीने में जो आलू का भाव चल रहा है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा चल रहा है। और यही आलू यहाँ से दूसरे शहर में जाके, दूसरे स्टेट में जाके आलू 200 से लेकर डेढ़ सौ, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ प्रति बोरी तेज बिक रहा है। कारण क्या है, क्यों बिक रहा है, आज पूरी जानकारी इस वीडियो में हम जानेंगे। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो में पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, ताकि जो नया नया नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिल जाए। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आज जो लुधियाना मंडी में आलू का खुदरा भाव जो बिका है उसकी बात करें तो 24 से लेकर 26 रुपये किलो खुदरा भाव आलू का बाजार रहा है। और मैं अगर होलसेल की बात करूं, जो होलसेल भाव में आज आलू पंजाब लुधियाना मंडी में या और भी पंजाब के जो अलग-अलग स्टेट हैं, अलग-अलग राज्य हैं, अलग-अलग गांव हैं, वहां की बात करूं तो वहां भी आलू का क्या कुछ बाजार रहा, तो पूरी जानकारी आपको चैनल के माध्यम से मिलने वाला है। तो मेरे प्यारे प्यारे साथियों, बता दूं, आज पंजाब में जो आलू का ज़्यादा बिक्री है, ज़्यादा सेल है, अगर मैं उसकी बात करूं तो डायमंड आलू के नाम से मशहूर है, जो यही आलू दूसरे स्टेट में जाके शुगर फ्री के नाम से जाना जाता है, लेकिन पंजाब में इसको डायमंड आलू के नाम से जाना जाता है। और आज जो इसका होलसेल भाव रहा, नीचे की बात करूं, नीचे 9 से लेकर ऊपर ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ के भाव में आलू का बाजार आज होलसेल भाव रहा है। अब जान लेते हैं पंजाब से चलकर यही आलू जब दिल्ली आजादपुर के मंडी में पहुंचता है, वहां के आड़ती, वहां के व्यापारी यहाँ से ले जाके वहाँ क्या भाव बेचते हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे बता दूं, मेरे प्यारे प्यारे साथियों, किसान भाइयों, ये आलू यहाँ से जब होलसेल भाव खरीदते हैं जब ज़्यादा से ज़्यादा माल खरीदते हैं, जो व्यापारी यहाँ से माल ले जाता है, कम से कम ट्रक लदवा के ले जाता होगा और जब वो यहाँ से आलू ख़रीदता है, कम से कम चालीस से पचास रुपये बोरी उसको और सस्ता पड़ता है। जो आलू अभी ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ के भाव में उसको मिल रहा है, वही आलू अगर वो गोदाम से, स्टोर से उठाता है तो उसको साढ़े दस सौ, ग्यारह सौ के भाव में आलू मिल जाता है और यही आलू दिल्ली आज़ादपुर के मंडी में जाके बारह सौ, साढ़े बारह सौ के भाव में बिक जाता है। यानी कि सौ से लेकर डेढ़ सौ बोरी का मार्जिन प्रति बोरी में उनको आ जाता है। पचास रुपये बोरी गाड़ी का खर्चा लगा ले, फिर भी सौ बोरी का उनको मार्जिन बचता है। तो कहीं न कहीं पंजाब में आलू अभी सस्ता है। दूसरे राज्य से, दूसरे स्टेट से, दूसरे जगह से आलू की जो अभी यहाँ बिक्री चल रही है, दूसरे राज्यों से बहुत सस्ता है और दूसरे राज्य से, दूसरे इलाके से, दूसरे गांव से, दूसरे शहर से आके पंजाब का आलू लेके दूसरे शहर में जाके बेचते हैं और अच्छा मुनाफा और अच्छा लाभ कमाते हैं। तो आपने इस वीडियो में देखा दिल्ली आज़ादपुर मंडी में आलू का क्या भाव रहा। अगर मैं वहाँ की आलू बात करूँ, वहाँ जितने भी आलू आ रहे हैं, चाहे वो लाल आलू है जो आर्यल आलू बोलते हैं, अरल आलू बोलते हैं, और जो पुखराज है, जो चिप्सोना है, सूरजमुखी है और लाल आलू है, डायमंड है, शुगर फ्री है, जितने भी आलू दिल्ली आज़ादपुर के मंडी में पहुँचे हैं, अगर मैं उनकी बात करूँ, नीचे 900 से लेकर ऊपर 1500 के भाव में आलू का बाज़ार दिल्ली आज़ादपुर की मंडी में रहा है। तो कहीं न कहीं आलू के भाव में दिल्ली में ज़्यादा खपत है या ज़्यादा वहाँ मांग है, जो आलू की ज़्यादा बिक्री वहाँ है, ज़्यादा वहाँ अलग अलग राज्य के रहने वाले हैं, दूसरे स्टेट के बाहर के लोग ज़्यादा दिल्ली में निवास करते हैं। इस वजह से आलू की जो वहाँ खपत ज़्यादा है और वहाँ आलू की मांग भी ज़्यादा है और वहाँ हर शहर से आलू का जो रेट भी ज़्यादा है। क्योंकि जहाँ से आलू आता है, अगर पंजाब से आलू जाता है, किराया लगता है, भाड़ा लगता है, चुंगी लगती है, तो सारे खर्चे जुड़ के उसी आलू पे आ जाते हैं और दबाव आ जाता है कस्टमर ऊपर। तो आलू जो भाव है, अभी तो ये भाव चल रहा है, जिस माहौल से, जिस भाव में आलू की सेल है पूरे राज्य में, पूरे भारत में, उसी को चलते इस समय आलू के जो बिजनेसमैन हैं, जो बड़े व्यापारी हैं, उनको भी इससे अच्छा मुनाफा लाभ हो रहा है। और आने वाले समय में आलू का क्या कुछ बाज़ार रहेगा, उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। फ़िलहाल दोस्तों मैं बता दूं, आलू का भाव जो है 2024 में बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा रहने वाला है।